नाइन्थ का Physics है मोशन चैप्टर पार्ट उन्नीस। एक्सेलरेशन तो तुम लोगों को बतला दिए हैं। तो एक्सेलरेशन यानी त्वरण, धनात्मक और ऋणात्मक त्वरण किसे कहते हैं? तो धनात्मक त्वरण और ऋणात्मक त्वरण का अर्थ क्या हुआ? जैसे मान लो ये स्टेशन है, यहाँ से एक रेलगाड़ी खुलती है और दूसरे स्टेशन पर यहाँ पहुँचती है। स्टेशन एस से जिस समय ट्रेन खुलेगी, ध्यान दो, तो धीरे धीरे उसका वेग बढ़ रहा होता है। एक निश्चित दिशा में जा रही है तो चाल नहीं, यह वेग हो जाएगा। ये ईस्ट की ओर जा रही है, ये ऊपर वाला नॉर्थ है। तो यहाँ से स्टेशन पर जब तू लोग ट्रेन में बैठोगे तो ट्रेन धीरे धीरे मतलब उसकी गति बढ़ने लगती है। और एक समय आता है, मान लो यहाँ से खुली, धीरे धीरे मान लो एक किलोमीटर प्रति घंटा, फिर दो किलोमीटर, फिर होते होते यहाँ पर रफ्तार पकड़ लिया सी के पास, यहाँ पर तीस किलोमीटर प्रति घंटा मान लेते हैं। और यहाँ से इस स्टेशन से थोड़ा पहले एक किलोमीटर मान लो यहाँ तक जब गया तो तीस किलोमीटर प्रति घंटे की ही रफ्तार से ट्रेन यहाँ तक आई। इसके बाद आगे वाला स्टेशन पर रुकना है तो तू लोग बोलो इसका स्पीड घटेगा कि बढ़ेगा? मतलब इसका वेलोसिटी। स्टेशन पर रुकना है बी स्टेशन पर, उससे थोड़ा पहले अब इसका स्पीड तीस किलोमीटर प्रति घंटा से कितना हो जाएगा? अट्ठाईस, पच्चीस, बीस, पंद्रह होते होते स्टेशन पर शून्य है ना ऐसी बात। तो स्टेशन से जिस समय गाड़ी खुलती है उसके वेग में वृद्धि होती है, होती है ना। और कुछ दूरी के बाद उसका वेग स्टेशन पहुंचने से पहले तक एक समान रहता है, पुनः दूसरा स्टेशन आने से ठीक पहले वेग में कमी आती है। है ऐसी बात। तो अब हम लोग इसको मान ले किलोमीटर प्रति घंटा के बदले चलो हम लोग मीटर प्रति सेकंड मान लेते हैं। यहाँ पर इसका वेग we one मान लो, प्रारंभिक वेग यू, तो प्रारंभिक वेग we one ही मान लेते हैं। We one हो गया ट्रेन का प्रारंभिक वेग। जिस समय गाड़ी स्टेशन से खुली तो प्रारंभिक वेग उसका शून्य था, शून्य से खुली तो यहाँ जाकर के इसका वेग मान लो we to हो गया। We to का मान अगर हम लोग मान लेते हैं तीस किलोमीटर प्रति घंटा, चलो ये अब मीटर प्रति सेकंड में मानो, यहाँ पर इसका मान लेते हैं पाँच मीटर प्रति सेकंड रफ्तार यहाँ पकड़ लिया और इसी रफ्तार से यहाँ तक गया बिंदु डी तक ट्रेन, पाँच मीटर प्रति सेकंड। अब यहाँ पर अगले वाला स्टेशन थोड़ा ही दूर है तो ट्रेन पाँच मीटर प्रति सेकंड का अर्थ कितना हो गया, एक सेकंड में पाँच मीटर, इसीलिए छत्तीस सौ सेकंड में, तो छत्तीस सौ गुने पाँच मीटर एक हज़ार से भाग दे दो तो किलोमीटर हो गया, दो जीरो दो जीरो कट गया, पाँच दूनी दस, ये अठारह, अठारह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इसका अर्थ हुआ गाड़ी जा रही है, है ना, जिसको हम लोग मीटर प्रति सेकंड में बदल लिए हैं। तो स्टेशन पहुंचने से ठीक पहले ये क्या होगा, यहाँ पर पाँच मीटर प्रति सेकंड, अब इस गति को तोड़ेगा, आएगा चार मीटर प्रति सेकंड, फिर तीन मीटर प्रति सेकंड, फिर दो, फिर एक, अंत में यहाँ गाड़ी रुक गई, अंतिम वेग हो गया इसका शून्य। तो अगर हम लोग ये कहें, इसको स्टेशन को मान लेते हैं, चलो एफ, इस स्टेशन से जिस समय गाड़ी खुल रही होती है तो ध्यान दो, एक मीटर प्रति सेकंड, फिर रफ्तार बढ़ेगा दो मीटर प्रति सेकंड, है ना, फिर तीन मीटर प्रति सेकंड, इसी तरह मान लो अंत में बीस मीटर प्रति सेकंड के रफ्तार गाड़ी पकड़ ली और यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक ही तरह के रफ्तार से, एक ही तरह के वेग से ट्रेन जाती है, ठीक है। अब फिर बिंदु डी पर 20 मीटर प्रति सेकंड से घटने लगेगा, तो यहाँ पर ये ध्यान दो, बिंदु एफ से सी के बीच वेग में परिवर्तन हुआ, वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं, एक्सेलरेशन कहते हैं। तो ध्यान ना दो, तो इसमें तू लोग समझा, जब स्टेशन से गाड़ी खुलती है तो एक निश्चित दूरी के बाद उसका वेग स्थिर हो जाता है। अगर मान लो 20 मीटर प्रति सेकंड के चाल से चल रहा है तो उसी चाल मतलब उसी वेग के अनुसार चलता रहेगा और स्टेशन पहुंचने से पहले अपने वेग में परिवर्तन करेगा, लेकिन घटेगा वेग में परिवर्तन कि बढ़ेगा, ये बोलो। यहाँ वेग में परिवर्तन घटेगा कि बढ़ेगा, इस पर ध्यान दो।
धीरे धीरे
जब स्टेशन से गाड़ी खुलती है तो वेग में परिवर्तन का दर क्या है? दो मीटर प्रति सेकंड, एक मीटर प्रति सेकंड से दो मीटर प्रति सेकंड, यानी एक मीटर प्रति सेकंड का अंतर आया। फिर दो मीटर से तीन मीटर प्रति सेकंड, फिर देखो तीन में से दो घटाओ एक, एक मीटर प्रति सेकंड के का अंतर आया। फिर तीन से चार, चार से पाँच, ऐसे होते होते बीस तक गया। तो प्रति सेकंड कितना का अंतर आ रहा है? एक मीटर प्रति सेकंड के अनुसार इसका वेग बढ़ रहा है, प्रति सेकंड एक मीटर बढ़ जाता है। अगर यहाँ से मान लो यहाँ से यहाँ तक आया एक सेकंड में एक मीटर, तो फिर यहाँ से यहाँ जो आएगा अगले एक सेकंड में दो मीटर, मतलब यहाँ आ गया एक सेकंड में एक मीटर, फिर एक सेकंड में एक मीटर, एक सेकंड में एक मीटर प्रति सेकंड, सॉरी एक मीटर दूरी तय करने में एक सेकंड लगा। मान लो यहाँ से यहाँ तक ट्रेन को, तो दूसरे सेकंड में दो मीटर जाता है, यानी अब अगला एक सेकंड में दो मीटर गया, तो दो मीटर प्रति सेकंड हो गया दूसरे सेकंड में। फिर जो है तीन मीटर गया अगले एक सेकंड में, पहले एक सेकंड में गया तुमको एक मीटर, फिर अगले एक सेकंड में इसका हो गया दो मीटर, फिर अगले एक सेकंड में रफ्तार हो गया तीन मीटर, फिर अगले एक सेकंड में चार मीटर। इसका अर्थ हुआ पहला सेकंड में इसका वेग कितना था? एक मीटर प्रति सेकंड। दूसरा, दूसरे सेकंड में कितना हो गया? तो दो मीटर प्रति सेकंड, तीसरे में तीन मीटर प्रति सेकंड। तो इस तरह हम लोग क्या देखते हैं, प्रति सेकंड एक मीटर के अनुसार वो उसका वेग बढ़ रहा है। एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, चार से पाँच, यानी वेग में जो परिवर्तन हो रहा है ये प्लस में हो रहा है, बढ़ ही रहा है, प्रति सेकंड बढ़ रहा है। बात को समझ रहे हो? नहीं समझ रहे हो तो क्वेश्चन पूछो। ये एक्सेलरेशन है, सिंपल चीज। फिर स्टेशन यहाँ पर आकर के उसका कितना हो गया? 20 मीटर प्रति सेकंड, यानी एक सेकंड में 20 मीटर, अगले एक सेकंड में 20 मीटर, फिर अगले एक सेकंड में 20 मीटर, इस तरह डी तक आया। अब स्टेशन नज़दीक है, अब यहाँ पर क्या होगा? 20 मीटर प्रति सेकंड, तो 20 मीटर प्रति सेकंड इसका बिंदु डी पर था। अब इससे थोड़ा आ गया, एक सेकंड आया तो इसमें अगला एक सेकंड में उन्नीस मीटर गया, फिर अगला एक सेकंड में 18 मीटर। तो देखो प्रति सेकंड वेग घट रहा है कितना से, तो एक मीटर के हिसाब से प्रति सेकंड, यानी प्रति सेकंड एक मीटर के हिसाब से घट रहा है, इसको क्या बोलेंगे, एक मीटर प्रति सेकंड इसका वेग घट रहा है। 20 से 19 मीटर प्रति सेकंड हुआ, अगले एक सेकंड में, फिर अगले एक सेकंड में 18 मीटर ही गया, फिर अगले एक सेकंड में 17 मीटर जाएगा, इस तरह पहुंचेगा तो अंतिम सेकंड में शून्य स्थिर हो गया लास्ट में। इसका अर्थ है यहाँ प्रति सेकंड वेग घट रहा है, वेग में परिवर्तन प्रति सेकंड कम हो रहा है, यानी ऋणात्मक कहेंगे इसको, ऋणात्मक हो रहा है। जब वेग में परिवर्तन की दर स्टेशन से गाड़ी खुलती है तो धनात्मक होता है, वृद्धि होती है तो धनात्मक होता है, और जब वेग में परिवर्तन की दर यहाँ से कम होने लगा तो इसको कहेंगे ऋणात्मक परिवर्तन। तो धनात्मक परिवर्तन को एक्सेलरेशन कहते हैं, ध्यान दो, धनात्मक परिवर्तन को त्वरण एक्सेलरेशन कहते हैं, समझ गया। और वेग में ऋणात्मक परिवर्तन को, ऋणात्मक परिवर्तन के दर को, यानी इकाई समय में जो ऋणात्मक परिवर्तन होगा यानी कम होगा, तो इसको कहते हैं रिटार्डेशन, मंदन।
कम होगा कब? जब वो अपने अपने स्थान पर पहुँचने से थोड़ा।
हाँ, जैसे तुम ही लोग मान लो स्कूल जाते हो, यहाँ एच से होम है, यहाँ एच से स्कूल है, तो यहाँ से तुम लोग चलना शुरू करते हो, तो पैडल एकाएक इस तरह नहीं न देते हो जो तेज रफ्तार से गाड़ी ये, ये खटारा साइकिल बाईसाइकिल चलने लगेगी।
नहीं। हाँ।
धीरे धीरे पैडल देते हो, रोड फ्री हुआ तेज गति से देने लगते हो, उसी गति से स्कूल पहुंचने से जस्ट पहले गति को घटाओगे, पैडल कम दोगे तो वेग में कमी आएगी, चाल में, वो तो डायरेक्शन चाल में कमी आएगी।
हम्म, हाँ। हम्म,
तो वेग में या चाल में वृद्धि कब होती है? जब कहीं से मोटरसाइकिल यहीं से तू स्टार्ट करो, या बस खुली या चार चक्का गाड़ी है यहाँ से घर से स्टार्ट करो, तो एकाएक रफ्तार नहीं पकड़ता है, धीरे धीरे स्पीड पकड़ा लेते हो, फिर जहाँ पहुँचना रहता है तो स्पीड कम करते हो।
हम्म, हम्म,
एक ही दिशा में जा रहे हो तो वेग में परिवर्तन तो हो रहा है, लेकिन कैसा परिवर्तन है तो घट रहा है, जीरो की ओर जा रहे हो, यानी प्रति सेकंड नहीं या प्रति मिनट अपनी चाल को कम कर रहे हो, होते होते अंत में यहाँ काम है तो रुक जाओगे, तुम्हारा चाल हो गया शून्य।
हाँ। तो उसी को रेट रेट
हाँ, तो वेग में धनात्मक परिवर्तन के दर को त्वरण कहेंगे, एक्सेलरेशन। और धनात्मक परिवर्तन यानी वेग में वेग में परिवर्तन तो होगा, लेकिन यह परिवर्तन वृद्धि की ओर होगा, बढ़ता चला जाएगा प्रति सेकंड परिवर्तन, यानी वेग में वृद्धि होती चली जाएगी, तो ऐसी स्थिति को कहेंगे एक्सेलरेशन। और वेग में परिवर्तन की दर, यानी इकाई समय में वेग में जो परिवर्तन होगा उसमें जो कमी आएगी, तो इसको हिंदी में कहेंगे मंदन, अंग्रेजी में कहेंगे रिटार्डेशन, या एक ये भी शब्द है डीसेलरेशन।
कमी आने लगे।
ये हुआ एक्सेलरेशन,
हम्म,
यहाँ से मिल रहा है, है ना।
समझ गए।
इसमें डी ई लगेगा, इसमें ए सी लगेगा। वो सिनेमा हॉल में होता है ए सी डी सी, तो लोग हॉल में तो अभी तक नहीं देखा है, टीवी भी आ जाने के चलते इसका सबसे ज़्यादा रेट होता है, इसका इससे थोड़ा कम होता है, तब नीचे होता है फर्स्ट क्लास, तब स्पेशल, ये सब टाइप का। तो मंदन, रिटार्डेशन या डिसेलरेशन और एक्सेलरेशन क्या चीज़ है समझ गया? कहीं कुछ पूछना नहीं है तो लिखा जाए, ठीक है, इसको हम लिखते हैं। हम्म, इसको लिख दिए हैं, समझ गया? उदाहरण से समझ भी गए हो। अब अगला टॉपिक रहेगा एक समान त्वरण एवं असमान त्वरण।